Hello children, welcome to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज हम बात करने वाले हैं general knowledge का न्यू टॉपिक जिसका नाम है rice is nice. क्यों चिल्ड्रन? कितना सारा हम खाना खाते हैं which is made of rice, isn't it? बहुत सारे फूड आइटम्स होते हैं चिल्ड्रन जो rice के बने होते हैं। सो rice तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपको पता है कि ये rice आखिर आता कहाँ से है? सो चिल्ड्रन, rice हमें मिलता है rice प्लांट से और rice प्लांट लगाते हैं हमारे फार्मर्स और rice को चिल्ड्रन बनाने के लिए करनी पड़ती है बहुत मेहनत। Yes, so children, today's topic we are going to learn about the rice and how the farming of rice is done. And children, कौन कौन से अच्छे अच्छे बढ़िया बढ़िया टेस्टी फूड आइटम्स होते हैं जो कि बने होते हैं चावल से। Okay, and that is why the chapter name is rice is nice, क्योंकि चावल अच्छे हैं। Okay, so let's begin. So children, in this slide you can see here are some food made of rice, है ना? मुंह में पानी आ गया? मेरे तो आ गया क्योंकि मेरे सबसे फेवरेट आइटम्स यहाँ रखे हैं। Do you know which one? Dosa idli. Yes children, dosa idli अगर आपको पसंद है तो let me tell you one thing कि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो इंग्रेडिएंट लगता है वो होता है rice का। ओके, उसके अलावा चिल्ड्रन और भी tasty tasty food items are shown. कौन कौन से? rice चकली हो गया, खिचड़ी हो गया, पफ्ड rice हो गया and of course dosa idli. So children, just imagine कि अगर rice ना हो तो फिर हम ये सारे फूड आइटम्स खाने से क्या हो जाएंगे? छूट जाएंगे। We won't get such food items and that is why children we need rice. लेकिन rice को कैसे लगाया जाता है, कैसे इसके क्रॉप की फार्मिंग होती है, ये सब अभी हम जानेंगे। Okay, so you have seen the pictures of those food items which are made of rice. Now so children, you can see here, क्या हो रहा है यहाँ पे, आपको क्या दिख रहा है कि एक फार्मर है और वो क्या कर रहा है, क्रॉप लगा रहा है चिल्ड्रन। ठीक है, अब क्या चीज कर रहा है, कौन सा क्रॉप लगा रहा है, वो यहाँ लिखा है। So let's read out. Farmers grow rice. So as I already told you children कि इतने यम्मी यम्मी फूड आइटम्स होते हैं और जो बने होते हैं rice से। तो चिल्ड्रन rice कौन लगाता है? हमारे फार्मर्स लगाते हैं। ओके, फार्मर्स ग्रो rice. तो हमें क्या करना चाहिए, फार्मर्स को थैंकफुल होना चाहिए क्योंकि फार्मर्स के कारण ही आज हम इतने टेस्टी टेस्टी फूड प्रोडक्ट्स खा पा रहे हैं। Okay, so farmers grow rice.
Rice grows in warm wet areas. So आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि अगर चावल का क्रॉप लगाना है, अगर चावल की खेती करनी है तो उसे किस प्रकार का एरिया चाहिए? उसे चाहिए वार्म माने गरम और वेट एरियाज मतलब थोड़ी गीली मिट्टी हो जहाँ पे, ठीक है। सो इस प्रकार के एरियाज में चिल्ड्रन चावल बहुत अच्छे से होते हैं, बहुत अच्छी इनकी क्रॉप होती है एंड दैट इज़ वाई इस तरह से उनका प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है। Farmers often flood the land to grow rice. So children, जैसे कि हमने क्या जाना कि rice को कैसा लैंड चाहिए, वेट चाहिए, वेट माने गीला चाहिए। तो जब चिल्ड्रन फार्मर्स rice की क्रॉप लगा रहे होते हैं तो वो लोग एरिया को क्या कर देते हैं, पूरा फ्लडेड कर देते हैं, मतलब पानी से पूरा भर देते हैं। और इसलिए you can see here water is everywhere, है ना, क्योंकि यहाँ पे जो ये फार्मर है वो rice का क्रॉप लगा रहा है और क्योंकि rice को चिल्ड्रन क्या चाहिए, वार्म और वेट एरिया चाहिए, इसलिए उसने ये सारे एरिया को क्या कर दिया, फ्लडेड कर दिया, मतलब पानी से भर दिया, बाढ़ जैसा माहौल बना दिया। Okay, then farmers plant seedlings. और जब पानी से पूरा एरिया को उसने भर दिया और फिर उसने क्या किया, सीडलिंग लगाना शुरू किया। सीडलिंग मतलब rice का प्लांट, ये जो आप देख रहे हो इसके हैंड्स में है, इसको हम कहते हैं सीडलिंग। और ये चिल्ड्रन यहाँ पे पानी में यू कैन सी यहाँ पे सब लगाया गया है इस फार्मर के द्वारा। Okay, so he is actually you can see what he is doing, he is planting the seedling inside this water. क्योंकि rice को कैसा एरिया चाहिए, वेट एरिया चाहिए। तो पहले क्या करना है, लैंड है, लैंड आपकी वार्म एरियाज में है, फिर उसको पूरा गीला करना है, फ्लडेड जैसा उसको पानी भर देना है, और फिर वहाँ पे सीडलिंग आपको इस तरह से चिल्ड्रन आप देख सकते हैं पानी के अंदर क्या कर रहे हैं, लगाए जा रहे हैं। A seedling is a baby plant. तो क्या है, अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे जितने भी सीडलिंग है, 1 2 3 4 5 6 7, ये कैसे प्लांट है, बेबी प्लांट है, मतलब बड़े प्लांट नहीं है, छोटे प्लांट है। सो सीडलिंग क्या होते हैं, बेबी प्लांट होते हैं। ओके, सो यहाँ पे जो फार्मर सीडलिंग लगा रहा है वो कैसा प्लांट है, वो बेबी प्लांट है। So always remember seedling is a baby plant. Clear? Okay. A seedling has the same parts as a grown up plant. Okay, तो अब क्या समझना है कि जो सीडलिंग होते हैं चिल्ड्रन, ये जो सीडलिंग जो लगाई गई है पानी के अंदर, इसमें वो सारे पार्ट्स रहते हैं जो एक बड़े प्लांट में होते हैं। सिर्फ क्या डिफरेंस है, साइज का डिफरेंस है। सीडलिंग के प्लांट छोटे होते हैं, बेबी जैसे होते हैं, और ग्रो वाले जो प्लांट होते हैं, ग्रोन अप प्लांट, वो बड़े होते हैं, लेकिन दोनों में पार्ट्स क्या होते हैं, सेम होते हैं।
अब जैसे एग्जाम्पल अगर हम अपना ले लें कि तो जो चिल्ड्रन होते हैं, सबसे छोटे छोटे बेबीज़ होते हैं, उनके पास भी दो हाथ होंगे, दो पैर होंगे, दो आईज होंगे, वन नोज होंगे, वन माउथ होंगे, टू ईयर्स होंगे। लेकिन जब वो बड़े होते हैं तो क्या कोई एक्स्ट्रा पार्ट जुड़ जाता है क्या? नहीं ना। उसी तरह से चिल्ड्रन प्लांट क्या है, सीडलिंग क्या है, बेबी प्लांट है। उस समय जो उसके पास पार्ट्स होते हैं वही बड़े होकर कंटिन्यू रहते हैं। सो डिफरेंस हो जाता है सिर्फ साइज में, otherwise parts are similar. Okay, it has roots, a stem, leaves growing from a seed. So जो जो पार्ट्स प्लांट के होते हैं वही सारे सीडलिंग में रहते हैं। क्या क्या? रूट्स हो गया, स्टेम हो गया, लीव्स हो गया, और वो कहाँ से निकल रहे होते हैं? सीड से निकले होते हैं। ठीक है, सो डिफरेंस क्या है बस यहाँ पर कि चिल्ड्रन यहाँ पे बीज को नहीं लगाया गया है, यहाँ पे बेबी प्लांट को पानी के अंदर लगाया जा रहा है। किसके बेबी प्लांट को? rice के बेबी प्लांट को, जिसको क्या कहते हैं? सीडलिंग कहते हैं। ओके, क्लियर है कि किस तरह का एरिया होना चाहिए rice के लिए, कितना पानी होना चाहिए, फ्लडेड जैसा पानी भरा होना चाहिए और उसके अंदर क्रॉप को लगाया जाता है, which is seedling. Now farmers care for the rice. एक बार फार्मर ने सारे के सारे क्रॉप्स को लगा लिए, सारे बेबी प्लांट्स को पानी के अंदर लगा लिया, फिर फार्मर्स क्या करते हैं? फार्मर्स केयर करते हैं rice की। ओके, वो rice की केयर करते हैं, they care for the rice. They make sure that the rice has lots of water. So children, we studied in the previous slide कि rice को बहुत सारा पानी चाहिए। ओके, तो वो they make sure, वो मेक श्योर करते हैं इवन क्रॉप लगाने के बाद भी कि rice को बराबर पानी सप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर जहां पानी कम हो गया rice का प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। And that is why if you want that it should be a healthy plant and there should be like more production of rice, तो कैसा होना चाहिए, उसमें कंटिन्यूएशन पानी की सप्लाई होनी चाहिए। The rice grows. और अगर आपने ये सारे काम किए, बराबर उसकी केयर करी, पानी अच्छे से सप्लाई किया, तो फिर eventually what happens, the rice grows. Plant क्या होता है? ग्रो होता है और क्या बन जाता है? चावल। इट टर्न्स येलो, लेकिन इनिशियली वो कैसे हो जाते हैं? येलो कलर के हो जाते हैं। ठीक है, then now the rice is ready to pick. जब वो येलो कलर का प्लांट हो गया तब आपको समझ जाना है कि आपका चावल क्या हो गया है, पक गया है। ओके, धान क्या हो गई है, पक गई है, because the colour has change to yellow. Workers carry the rice out of the fields. फिर आते हैं वर्कर्स और जहाँ जहाँ देखते हैं कि क्रॉप हो चुकी है पूरी तरह से तैयार, तो फिर चिल्ड्रन वो फील्ड में आते हैं, खेत में आते हैं और सारे क्रॉप्स को, पकी हुई क्रॉप्स को कैरी करके ले जाते हैं। ठीक है, so this is the entire process of cropping which plant children.
rice plant. ठीक है, तो छोटे-छोटे जो चावल के दाने हैं जो हम कई बार वेस्ट भी कर देते हैं, फेंक देते हैं, उसको बनाने के लिए इस तरह की मेहनत चाहिए होती है। सो कैन यू सी कि एक फार्मर कितनी मेहनत करता है चावल उगाने में और हम इतने आराम से उसको वेस्ट कर देते हैं। सो क्या करना है, वेस्टेज नहीं करना है, क्योंकि आपको इसके पीछे समझना है कि किसी इंसान ने कितनी मेहनत की होगी और तब जाके हमें क्या मिल रहा है, rice मिल रहा है और rice के प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं। All right, then you can see what is happening. Workers take the rice to a machine. और फिर जब खेत से हमने कटाई कर ली, पूरे क्रॉप जब पक गए थे, येलो हो गए थे, वर्कर्स आए, उन्होंने उनकी कटाई करी और फिर उसको वो कहाँ ले जाते हैं चिल्ड्रन, इस तरह की मशीन में। ठीक है, ये सारे जो बड़े-बड़े आप प्लांट्स देख रहे हो यही rice प्लांट है, जो कि कभी क्या थे, सीडलिंग थे, बेबी प्लांट थे, और फिर ग्रो होके क्या हो गए, बड़े हो गए। उनको कहाँ ले गए गया, मशीन में ले जाते हैं। It shakes seeds from the plant. A shell is removed from each seed. Seed. Okay, फिर अब क्या निकल रहा है उसमें से चिल्ड्रन, उसमें से सीड्स निकल रहे हैं, दाने निकल रहे हैं। और चिल्ड्रन उसके बाद जब दाने निकल जाते हैं तो उसके बाहर जो शेल होता है, जो कवर होता है, छिलका होता है, उसको निकाल दिया जाता है। Now the rice is ready to eat. फिर वो वाइट कलर के जो दाने होते हैं, छोटे-छोटे दाने होते हैं, वो हमें फाइनली मिलता है। सो, आपको ये समझना है कि पहले वो बड़े-बड़े प्लांट्स को क्या किया गया, मशीन के अंदर डाला गया, फिर उसके बाद क्या मिलता है, सीड मिलते हैं, दाने मिलते हैं, लेकिन सीड के ऊपर क्या लगा रहता है, शेल लगा रहता है, मतलब कवर, छिलका होता है। जब वो छिलका उतार दिया जाता है चिल्ड्रन, जब इसको हम ब्रेक कर देते हैं, फिर हमको बनता है rice. फिर हमें क्या मिलता है, rice के वाइट वाइट कलर के दाने, और तब जाके आपको चावल मिलता है, तब जाके हमारा चावल बनता है। So it is a long and lengthy process and also very time taking, है ना। पहले तो आप देखो उसको क्या करना पड़ा, पहले आपको वार्म और वेट एरियाज ढूंढना था। उसके बाद आपने क्या किया, सीडलिंग लगाया पानी के अंदर घुस के, क्योंकि फ्लडेड जैसा पानी चाहिए था। Then you have taken the care of a plant, like how आपने ये ध्यान रखा कि वाटर सप्लाई कहीं बंद ना हो, कंटिन्यूशन वाटर सप्लाई हो, क्योंकि एक चावल के पौधे को चावल देने के लिए खूब सारा पानी चाहिए। ठीक है, अगर सूखा हो गया, पानी नहीं मिला तो चावल का प्लांट ग्रो बिल्कुल नहीं करेगा। उसके बाद जब आपने देखा कि प्लांट अच्छा बड़ा हो गया है, बहुत बिग प्लांट बन गया है, और किस कलर का हो गया है, येलो कलर का हो गया है, then you what do you do, you cut the plants and then you take to then you take it to the machine. और मशीन के अंदर आप क्या करते हैं, सीड्स निकालते हैं, और सीड्स के जो ऊपर का जो शेल होता है उसको जब निकालते हैं तो हमें मिलता है white rice. सो इतना लंबा प्रोसेस है चिल्ड्रन, जो कि आज आपने जाना, और इसलिए आज से और अभी से you are not going to waste single दाना। Okay, so this is the whole process of children production of rice, you can see.
Farmers take rice to markets, you can buy rice at a market. फिर जब वो शेल निकाल के वाइट कलर का दाना निकाल लेते हैं चावल का, फिर फार्मर्स कहाँ ले जाते हैं rice को? मार्केट में, बाज़ार ले जाएंगे, क्योंकि हम तो बाज़ार से ही चावल खरीद के खाते हैं। फिर वो फार्मर्स rice को मार्केट ले जाते हैं and then from the market children we buy rice. हम rice को खरीदते हैं, बाय मतलब खरीदना, ठीक है। So after going to the market we buy rice and farmers क्या करते हैं, मार्केट में लाके रख देते हैं कि now it is ready to sell. So this is the entire procedure of rice making as well as rice selling. So in the picture also you can see children कितने प्रकार के चावल रखे हैं, है ना, क्योंकि हर प्रकार के प्लांट्स होंगे, किसी किसी में अलग अलग वैरायटी के चावल निकलते होंगे, लेकिन यू कैन सी चिल्ड्रन के ये छोटे छोटे से दाने निकालने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ी है फार्मर्स को, है ना। तो इसलिए चिल्ड्रन कहा जाता है कि अन्न का वेस्ट मत करो, आपको पता भी नहीं है कि इस अन्न को बनाने में कितनी मेहनत लगती है लोगों की, isn't it? Okay, so this was the chapter children, rice is nice. मुझे पता है आप सबको rice बहुत पसंद है, क्योंकि rice से बहुत सारी ऐसी चीज़ें बनती हैं जिनके बिना हम बिल्कुल नहीं रह सकते, है कि नहीं। लेकिन हमने ये भी जाना कि किस प्रकार से rice का प्रोडक्शन होता है, कैसे rice का क्रॉप उगता है और किस तरह से हमें rice मिलता है। और बहुत ही अच्छा, लंबा और कठिन प्रोसेस होता है चिल्ड्रन। फार्मर्स बहुत मेहनत करते हैं rice उगाने में, इसलिए हमें क्या करना है, हमें वेस्टेज नहीं करना है, क्योंकि आज हमने पूरी चीज़ें जान ली rice के बारे में, कैसा एरिया चाहिए, किस प्रकार की केयर चाहिए, किस तरह से rice का कटिंग होता है, isn't it? So this was the chapter rice is nice. अब एक एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने होते हैं, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है www.magnetbrains.com। उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगे classes. Now for example you are in class 2, click class 2 तो आपके सारे टीचर्स आपको दिखने लगेंगे। For example you study, you want to study general knowledge, click watch now general knowledge, आपके सारे चैप्टर वाइज रिलेटेड वीडियोस आपके सामने होंगे। अब आपको जो भी वीडियो देखना है click the button and the video will start. So ये था हमारा chapter rice is nice. Next video में इसी चैप्टर की करेंगे एक्सरसाइज। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade 12 free videos and free education. Thank you.